हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल एक success manch में। आज मैं आप लोगों के सामने भारत का हृदय, जिसे सोया प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं और भारत का हृदय भी कहते हैं, उसके बारे में जानकारी लेकर आई हूँ। M P P C S का पेपर प्री का होने ही वाला है मार्च अप्रैल में। अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे जैसे ही नोटिफिकेशन आता है मैं आप लोगों को बता दूंगी, ताकि आप लोग टाइम पे अपना फॉर्म सबमिट कर पाएँ। तो आज मैं आप लोगों के सामने मध्य प्रदेश के बारे में बात करने जा रही हूँ। एक सामान्य परिचय मैं मध्य प्रदेश का दूंगी, जिसे भारत का दिल भी कहा जाता है। तो इसे हृदय प्रदेश नाम हमारे भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। तो मध्य प्रदेश की जितने भी सब महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनका संग्रह मैं लेकर आई हूँ। प्लस मैं इसके जो करंट अफेयर साथ के साथ चलते आ रहे हैं उसके बारे में भी मैं जानकारी दूंगी इस वीडियो के माध्यम से। तो ये ऑलमोस्ट ऑडियो लेक्चर होगा, क्योंकि इसमें मैं सिर्फ आपको चीज़ें समझाऊंगी कहाँ क्या होता है। तो आप इसे ध्यान से सुनकर, कहीं भी ट्रैवल करते हुए इसे सुनकर मेमोराइज कर सकते हैं। आज इसका part-one शुरू करेंगे और जल्द ही जल्द मैं इसके पूरे पार्ट कंप्लीट करूंगी। तो सबसे पहले हम मध्य प्रदेश के एक सामान्य जानकारी के बारे में जानते हैं कि मध्य प्रदेश एक्चुअल में है क्या। देखिए, ये मध्य प्रदेश भारत के बिल्कुल बीचों बीच स्थित है, इसीलिए इसे हृदय प्रदेश भी कहा जाता है और भारत का दिल। यहाँ बहुत सारी नदियाँ बहती हैं, इसे नदियों का मायका और सोयाबीन के उत्पादन में ये अग्रणी राज्य है, इसीलिए इसे सोया प्रदेश भी बोलते हैं। तो मैं इसके बारे में नॉर्मल डिटेल बताती हूँ आज। इसकी जो भौगोलिक स्थिति है, भौगोलिक स्थिति मतलब कि इसकी बाउंड्रीज जो है वो इक्कीस डिग्री जीरो चार मिनट से लेकर छब्बीस डिग्री उनचास मिनट तक उत्तरी अक्षांश में स्थित है। मतलब कि यहाँ से ये बाउंड्री और ये बाउंड्री है इक्कीस डिग्री जीरो चार मिनट से लेकर छब्बीस डिग्री उनचास मिनट तक। ऐसे ही पूर्वी देशांतर में ये स्थित है। यहाँ पर चौहत्तर डिग्री एक मिनट से लेकर बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट पूर्वी देशांतर के ये मध्य स्थित है। तो यहाँ उत्तरी देशांतर है और यहाँ पे ये पूर्वी देशांतर है। आगे हम इसकी बात करें, इस राज्य का जो क्षेत्रफल है, ये पूरा एरिया जो है इस राज्य का, ये है तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण में इसकी लंबाई, ये उत्तर से दक्षिण में इसकी जो लंबाई है वह छह सौ पाँच किलोमीटर और पूरब से पश्चिम में यहाँ से यहाँ तक की इसकी लंबाई है वो है आठ सौ सत्तर किलोमीटर। राज्य की सीमा से पांच राज्य लगे हुए हैं। उत्तर पूर्व में यहाँ पर हमारा लगा है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र दक्षिण पश्चिम में लगा हुआ है, छत्तीसगढ़ दक्षिण पूर्व में लगा हुआ है इस साइड में, राजस्थान उत्तर पश्चिम में लगा हुआ है इस साइड में, और गुजरात पश्चिम में लगा हुआ है। राज्य की अधिकतम सीमा से मिलने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से राज्य की अधिकतम सीमा मिलती है और सबसे कम सीमा जो मिलती है वो गुजरात से मिलती है। राज्य के मध्य से गुजरने वाली जो रेखा है, जो बिल्कुल बीचों बीच निकलती है, वो है कर्क रेखा, जो कि चौदह जिलों से होकर गुजरती है। भारत के कुल क्षेत्र में मध्य प्रदेश का जो प्रतिशत है वो नौ पॉइंट तीन आठ परसेंट है। जितना टोटल एरिया है इंडिया का, ये पूरा एरिया इंडिया का है, इसमें से ये जो एरिया मध्य प्रदेश का है ये नौ पॉइंट तीन आठ परसेंट है। इसका जो राजकीय चिन्ह है वो है चौबीस स्तूप आकृति के अंदर एक वृत्त, जिसमें गेहूं और धान की बालियां बनी हुई हैं। इसका राजकीय जो पुष्प है वो पलाश है। राजकीय वृक्ष है बरगद है, जिसे वट वृक्ष भी कहा जाता है। राजकीय पशु है बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी है उसे दूधराज, जिसे एशियन पैराडाइज फ्लाई कैचर भी कहते हैं और शाह बुलबुल के नाम से भी इसे जाना जाता है। राजकीय नदी नर्मदा नदी, राजकीय नाट्य माच, राजकीय नृत्य जो है राई, राजकीय गान जो है मेरा मध्य प्रदेश, जिसे लिखा है महेश श्रीवास्तव ने। राजकीय खेल है मलखम्ब, राजकीय मछली है महाशीर, राजकीय फसल सोयाबीन, इसीलिए इसे सोया प्रदेश भी कहते हैं। राजकीय भाषा है हिंदी। राज्य का स्थापना वर्ष होगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी और वर्तमान स्वरूप जब उसे छत्तीसगढ़ से अलग किया गया था तो इसका है एक नवंबर दो हज़ार में इसे छत्तीसगढ़ से अलग किया गया था मध्य प्रदेश को दो हज़ार में। राज्य की विधायिका एक सदन की है, मतलब एक इसमें विधानसभा है और विधान परिषद नहीं है। ऐसे ही विधानसभा सदस्यों की संख्या दो सौ इकतीस है, दो सौ तीस प्लस एक, एक जो है वो एंग्लो इंडियन सदस्य हैं। विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है पैंतीस, विधानसभा में अनुसूचित जनजाति की संख्या है सैंतालीस, लोकसभा में सदस्यों की संख्या है उनतीस, राज्यसभा हेतु सीटें हैं ग्यारह, अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित लोकसभा क्षेत्र है चार, अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित लोकसभा क्षेत्र है छः। मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या है इक्यावन, संभागों की संख्या है दस, विकासखंडों की संख्या है तीन सौ तेरह, तहसील है तीन सौ सड़सठ, नगर और शहर है चार सौ छिहत्तर, नगर निगम है सोलह, नगर पालिका है अट्ठानवे, नगर पंचायत जिसे नगर परिषद भी कहते हैं दो सौ चौंसठ, जिला पंचायत है इक्यावन, ग्राम पंचायत है तेईस हजार छः, आदिवासी विकास खंड है नवासी एटी नाइन। राज्य का उच्च न्यायालय है जबलपुर में और उच्च न्यायालय की जो खंडपीठ है वो इंदौर और ग्वालियर में। तो ये मैंने आज आपको बताया कि ये नॉर्मल जो हमारा सामान्य परिचय है मध्य प्रदेश का। इसी तरह छोटी छोटी वीडियोस में मैं आपका पूरा ये मध्य प्रदेश कवर कर दूंगी एक एक चीज़। तो ये एज अ ऑडियो लेक्चर आप सुन सकते हैं। आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, आपके पास थोड़ा सा टाइम मिले तो आप ये ऑडियो सुन के अपना पूरा एमपी लर्न कर सकते हैं। और कई काफ़ी सारी सीरीज़ हमारे चैनल पर चल रही हैं, प्री के लिए भी, मेंस के लिए भी, आर ओ के लिए भी। तो हमारे चैनल को विजिट करके आप उसे वहाँ पे देख सकते हैं। तो thank you, thanks for watching.